तब बहुती सीधी और प्यारी लड़की थी, वहीं सुनिल एक सरल और आगे बढ़ने की सोच रखने वाला लड़का सुनिल, बेटा सुनिल कहा है, अरे सरा एक लस पानी तो दे दो सुनिल पढ़ लिखकर और आगे बढ़ना चाता था, लेकिन मा की तबियत खराब देखकर सूचता है कि शादी ही कर ले, कब तक मा का खैल वो अकेले रख पाएगा, तो एक दिन मा ये ममता है, मैंने इससे शादी कर ली है, तुमारी तबियत भी ठीक नहीं रहती, तो मैंने सूचा शादी कर लेता हूँ घर संबालने वाली और तुम्हें संबालने वाली कोई आ जाएगी तो अच्छा रहेगा मा अचानक से सामने बहु देखकर हैरान रह जाती है बिठे ये क्या बात होती है ना बेंड ना बाजा ना दहेज ना शगून ऐसा कैसे बहु हुआ गई मा तू तो जानती है मैं नौकरी के साथ पढ़ाई कर रहा हूँ तो कहां से इतना पैसा बचा पाता कि धूमधाम से शौदी करता वैसे भी मा लोग तो आकर खाकर निकल जाएंगे इसलिए बस वैसे ही मा जी मैं आपका खायल रखूंगी वैसे भी ये आगे की पढ़ाई कर रहे है अच्छा कुछ कर गए तो सब की दिन फिर से अच्छी आ जाएंगी सास को ममता की बात ठीक तो लगती है लेकिन मन में कहीं न कहीं लगता है कि कहीं बहु बेटे को लेकर फर ना हो जाए और फिर तो वो रह जाएगी अकेली बेटा देख मेरा जो कुछ भी है वो सुनिली है और सुनिल का भी आप इस दुनिया में मैं ही हूँ और कोई नहीं क्या सुनिल बिल्कुल मा लेकिन आज से ममता भी मेरे जीवन का एहम इस्सा है जैसे तू है सास को बड़ा बुरा लगता है कि उसकी सल्तनत में कोई और हिस्सेदार कैसे हो सकता है कैसे कोई और उसके 30 साल की बेटे की जिन्दगी में अचानक से आकर बराबर का हिस्सेदार बन सकता है देख बहू मैं भले थोड़ा भी मार रहती हूँ लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि घर की चीजों में मेरा कंट्रोल खतम हो गया मैं आज भी इस घर की रानी हूँ समझी बेटा सोचता है कि ये मां को अचानक से क्या हो गया कल तक जो मां कहती थी कि जिन्दगी का कोई भरुसा नहीं वो अचानक से जंग के मैदान की जासी की रानी कैसे बन गई मां क्या हो गया है सब ठीक है न अचानक कैसे बात कर रही हो ममता काज पहला दिन है स्वागत करो उसका आसपास के आंटियों को बुलाओ नई दुलन की मुझ दिखाय करवाओ खेर सास सास उने का फर्ज निबाती है और बाद में एक सहली के साथ बाहर निकल जाती है क्यों रही बताया नहीं कि बेचे का ब्याया कर रही हो वैसे तो सारा दिन हमी में घुसी रहती हो अरे मुझे भी ताभी पता चला यूँ अचानक सर पर लेकर आ गया कहता है बहु है मा तुम्हारी अब इसको भी इतना ही मैं प्यार करता हूँ जितना तुझे करता हूँ लो जी ये क्या बात होगी क्यों इतना प्यार करता है अरे मा का प्यार तो ज्यादा होता है अब उसको तो कोई दूसरा पति मिल सकता है लेकिन तुम ही बताओ किया मा की माम तक इसे और की हो सकती है ना जी न, बेटे को समझाओ यी बार अरा क्या समझाओ मुझा तक खुधी समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहाć जो बेटा कल तक मा मा करता था अचानक से बीवी, बीवी का रागा लाप रहा है देखा, उसकी बीवी न सुन्दर और जवान है सुन्दरता के आगे तो एक से एक नहीं ठीक है तो तेरा बेटा किस खेट की मूली है? सास को भी समझ में आ जाता है कि बहु की सुन्दरता के आगे मा का प्यार किसी काम का नहीं उदर बीवी ए जी, अम्मा जी सहलियों को छोड़ने गई थी, अभी तक आई नहीं हम देखाएं क्या? अरे रहने दुना आ जाएंगी, कहां जाएंगी, उनकी आदत है एक बार जाती है तो पूरी पंचायत खत्म करके ही आती है अच्छा ही है, खाना वाना खाकर गई होगी छोड़ो ना, घूमेगी तो खाना पचेगा नहीं, तो ऐसे ही खाट पकड़ लेगी बहु भी शान्त हो जाती है उदर साथ सोचती है कि आज थोड़ा देर से ही घर जाती हूँ जब बेटा परिशान होकर ढूंडेगा, तब मसाएगा बीवी को खुदी पता चल जाएगा कि मा के आगे उसके दाल नहीं गलेगी लेकिन वहीं दूसरी और घर पर एजी, मा जी अभी भी भी नहीं आई हमको तो घपराट हो रही है कि का करे जाकर पता करे किसी के घर अच्छा, कहा जाओगी ये भी बता दो, पहला दिन है तुमारा इस घर में और एक ही दिन में महला चानोगी क्या अहां तो आप भी तो नहीं जा रहे हैं ना हमको फिकर हो रही है अरे यार, यह रोज का है अम्मा का खाओ और सो जाओ बस, फिर क्या था बेटा बहु खाना खाते हैं और कमरे में सोने चले जाते हैं उदर जब सास को कोई देखने नहीं आता तो वहार कर घर आ जाती है जहां वो देखती है कि सारे घर की लाइट्स बंद है सास को गुसा आता है बहु, मौनता बहु कहा हो लेकिन सारे दिन की ठकी बहु को ऐसी नींद आती है जैसे किसी ने भांग की गोली खिला दी हो वो तो नहीं उठती उठकर आ जाता है बेटा क्या बात है मकाय चिला रही हो अरे सो जाओ ना सुबह की ठकी है बहु मा को गुसा आ जाता है फिलाल तो सो जाती है लेकिन मन ही मन धेर सारा जहर बहु के लिए भरा होता है सुबह बहु चाय बना रही होती है कि सास धीरे से गैस तेज करतीती है जिससे चाय का बरतन जल जाता है और जैसे ही बहु चाय का बरतन उठाती है उसका हाथ चल जाता है मेरा हाथ चल गया वो जोर जोर से चिला कर इधर उधर भाग दिये कि सास थोड़ी दिर में उसके हाथ में पानी डाल देती है हाई रे वहू क्या कर रही हो पहली बार रसो इचुई हो क्या सासुमा गलती से कैस तीस रही थी और बरतन चल गया जीस से मेरा हाथ चल गया हाई रे कितना गंदा दा मुझ था उल्टी आ रही है तरह गलावा मास देख कर तो ना मुझ अभी साथ सखाना मत लगाना बहू भी खुद का हाथ देखती है तो उसे भी रोना आ जाता है कुछ दिनों के बाद, सास की सहली आती है, बहु चाय बना कर लाती है, उसकी जाने के बाद सहली कहती है, बहु की सुन्दर्ता ऐसी है कि कोई भी देवाना हो जाए, वैसे तेरे बेटे का क्या हाल है? अरे वैसा ही है, बहु के पीछे लटो, क्या करो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैंने तो बहु की चहरे पर दीवाली के पठाकी की चकरी भाती, उसका पूरा चहरा जिल गया, अब देखो ना रही सुन्दर्ता, और ना ही अब मेरा बेटा उसे पूछता है, अरे अब तो व देखे आंटी मेरी सासुमा को गलत बात सिखाने की जरूरत नहीं है, हमारा परिबार साथ में खुशी से रह रहा है देख बहो, बेरे सहली की बैजज़त ना कर, वही अच्छा रहेगा तेरे लिए, समझे बहो नहीं मानती है, वो बार-बार उनकी सहली को घर से निकल जाने को कहती है कभी सास की सहली पास की चुले से लकड़ी लाकर बहो की चेहरे पर लगा दीती है बहु जोड-जोड से रोने लगती है अरे ये क्या कर दिया? मैंने कहा किया, ये तो तूने किया तू ही नहीं चाहती थी कि बहु बेटी के साथ रहे बला मैं क्यों करूंगी? मैं तो चली, निप्टो आप बहु रो रही होती है, दर्द से चिला रही होती है लेकिन सास, उसे डॉक्टर के पास नहीं ले जाती तभी पती आता है क्या हो गया ममता? ये दार कैसे लगा? कैसे जली? ममता कुछ नहीं कहती बस दर्द से करा रही होती है, पती मा की तरफ दीखता है हो ना हो मा, ये पक्का आपका काम है आप भी मम्ता से जला करती थी न, देखना मा, अब पुलिस आएगी, केस बनेगा, लेकिन पहले मैं मम्ता को अस्पताल लेकर जा रहा हूँ सबी अस्पताल जाते हैं, जहां डॉक्टर मम्ता की सास से कहते हैं आपने तो नहीं जलाया ना बहु को अब मम्ता की सास के तो पसीने छूट रहे होते हैं, वो घबरा कर कहती है ना ना डॉक्टर साब, कैसी बात करते हैं, हम क्या जलाएंगे अपनी बहु को डॉक्टर मम्ता की पती से पूछते हैं देखे, क्योंकि ये सिसराल में जली है, तो मामला पुलिस का बनता है तो आप पहले पुलिस को बलाएए, तभी लाजपुरा होगा सास डर चाती है, कि अब तो बच्ची जिन्दगी जेल में ही रहना होगा सारी हसी खत्म हो जाएगी जब पुलिस के डंडे पढ़ेंगे बहु को जलाना भले ही बहुत आसान हो, लेकिन उसके बाद सारी जिन्दगी जेल की हवाखाना सास डर चाती है, पुलिस आती है, पास लेती, दर्च से करा रही ममता स्टीट्मेंट देती है आटो, क्या हो था, क्यासे जली आप? ममता पास खड़ी सास को देखती है बेटी, बताओ, कैसे जल गई तुम? ओए, काका केरन वाली शारुक, चौप बलकुल चौप सास चौप, सभी इंतजार करते हैं कि ममता क्या बूलेगी जी मैं खाना बना रही थी, लकड़ी उड़कर मेरे उपर गिर गई और मैं जल गई सास बहु की बात सुनकर रोने लगती है देखा मा, कितनी समझदार है ममता, ये चाहती तो हाँ बेटा, ये चाहती तो मैं आज जेल में होती, मुझे माफ कर दे